बिस्मिल्लार खानी रहीम असलाम लेकूं बच्चो आज हम पेपर से एर प्लेन या आप लोग इसे रॉकेट भी कह सकते हैं बनाना सिखेंगे ठीक है और से देखिए किस तरह से टीचर फोल्ड करना बता रहे हैं उसे तरीके से आप लोग फोल्ड करेंगे तो एक रॉकेट बनके त्यार हो जाएगी आपकी और से देखिए पहले एक प्लेन पेपर लेंगे ठीक है अगर आपके पास ऐसा पेपर ना हो तो कोई बात नहीं कोई साभी पेपर आप लोग ले सकते हैं अब सबसे पहले क्या करना है इसे यह जो किनारे है इन दोनों आमने सामने की किनार को एक दूसरे पर एक दूसरे के ऊपर आना चाहिए किनारे और देखाई दे रहा है इस तरह के से फोल्ड करना है जब हम फोल्ड करेंगे तो बीच में यह हमको लाइन मिल जाएगी हा हुम अब ही यहांसे सीध需 डफ से पेपर ले कि स्देदी एक शी लाइन पर रखेंगे और प्रेस करेंगे तो अब इसी तरह दूसरी तरफ का लेफ्ट साइड का भी पेपर इसी तरह ही एकसे लाइन की उपर रख कर दिए सब और इसको बहुत ही अच्छे तरीके से सब प्रेस करेंगे दबाएंगे ताकि यह फिक्स हो जाए हीले नहीं फोल्डिंग इसकी हटे नहीं अब क्या करेंगे हम इसको पीछी की तरफ पल्टेंगे इसको ऊपर फोल्ड करके इस तरीक से प्रेस करना है कि अब यहां देखिए अब यहां से इसको पकड़के यह ऐसे यहां फोल्ड करना है ठीक है यह देखिए कि यह गौर से देखिए आप लोग कि अब कि अब यह फोल्ड करने के बाद एक और फोल्ड हम करेंगे ध्यान से देखिए इसी को पकड़के यह कोना है यहां पर यह पकड़के इसको और इसको एक फोल्ड और करेंगे ठीक है यह इस तरह के से एक फोल्ड और करेंगे अब यहां दूसरी तरफ भी पलट कर इसी तरह से सेम यही अमल करेंगे एक फोल्ड ऐसे करेंगे कोना पकड़ेंगे यहां पर यहां पर प्रेस करेंगे अच्छी तरीकर से दबाएंगे अब इसमें वापस एक बार और पिछे भी किये थे न हमने इसी तरीके से इस तरफ भी फोल्ड करेंगे ओके बहुत ही इसी है बिटा और आप लोग मुझे बना कर बताएंगे हम फोटो भेजेंगे या वीडियो भेजो आप लोग अब यह बीच में से इस तरीके से पकड़ेंगे और यह ऐसे हम यह बनगे हमारा रॉकिट और एर प्ल मन्हों थाइस आपिजिए तरीक आप लिए भीड़ेंगे अन्हों बाते हम करेंगे जाईज के एसे टुर बताब लोगेंगे हम फोलुद था दि खाप शेजिए झाया हम बनार पिस तरीके से बाताशेश बताब लोग्धे हम हम आप लोग्वेंगे हम आपी चुर में